Hello students, welcome again to all of you. आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे Elastic String. और Elastic String में जो सबसे इंपॉर्टेंट लॉ आपको करना है वो होता है हुक्स लॉ। हुक्स लॉ अगर आपको पता है तभी आप Elastic String को आगे, अ, जो है वो कंप्लीट कर पाइएगा। तो स-, आज के लेक्चर में हम देखते हैं कि हुक्स लॉ क्या होता है। और हुक्स लॉ हम जब यहाँ पे नाम ले रहे हैं Elastic String का, तो आपको Elastic String का भी पता होना चाहिए। ऐसा पार्टिकल जिसको आप अगर स्ट्रेच करें तो अपनी पोजीशन चेंज कर लें और जैसे आप उसको छोड़ दें वापस अपनी पोजीशन में आ जाए। जैसे कोई भी स्प्रिंग आपने लिया, आपने उसको थोड़ा सा खींचा, फोर्स लगाया तो अपनी वो लेंथ इंक्रीज करेगा, जैसे ही छोड़ देंगे वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगा। लेकिन ये कुछ लिमिट तक होता है, ऐसा नहीं कि आपने बस उसको पकड़ के और खींच लिया, खींचते जा रहे हैं खींचते जा रहे हैं। इसकी भी एक लिमिट होती है कि वो अपनी वापस पोजीशन में आए, इतना फोर्स अप्लाई करो, इतना उसको स्ट्रेच करो कि वापस वो अपनी पोजीशन ले ले। अगर आपने उससे ज़्यादा अनलिमिटेड अगर आपने फोर्स अप्लाई कर दिया तो वापस अपनी पोजीशन में नहीं आएगा, तो उसको हम Elastic String नहीं कहेंगे। ऑलराइट, तो हमें अंडर लिमिट ऑफ इलास्टिसिटी हमें उसको स्ट्रेच करना होता है। जैसे रबड़ हमने लिया तो रबड़ को हमने थोड़ा सा स्ट्रेच किया और वापस छोड़ दिया तो वापस अपनी पोजीशन ले लेता है, है ना। तो इनको कहते हैं elastic, uh, as a Elastic String हम इनको लेकर चलेंगे, ठीक है। तो हमें पढ़ना है यहाँ पे हुक्स लॉ। हुक्स लॉ क्या होता है, एक Elastic String हम लेते हैं और ओ ए, ये हमने लिया Elastic String जिसकी लेंथ है एल। अब ओ पर हमने इसको फिक्स कर दिया, यहाँ से जैसे, अ, किसी भी रबड़ को लो, यहाँ पर आप बांध दो, नॉट लगा दो, यहाँ पर हमने कर दिया इसको फिक्स्ड। और दूसरा सिरा जो है यहाँ से आप इसको पकड़ के फोर्स लगाएंगे और इसकी लेंथ बी पॉइंट तक बढ़ जाती है। कितना बढ़ा, हमने कहा कि एक्स डिस्टेंस और इसने कवर कर लिया। अंडरस्टैंड। अब जब आप किसी भी Elastic String को जो स्ट्रेचेबल होती है, अगर आप उसको, अ, फोर्स अप्लाई करके उसको खींच रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं, तो एक ऑपोजिट फोर्स होता है जिसको हम बोलते हैं टेंशन। टेंशन किस में कहेंगे, सिर्फ Elastic Strings में हम इस फोर्स का नाम लेकर चलते हैं, टेंशन। ये टी क्या होता है, टेंशन। टेंशन भी एक फोर्स ही होता है। जिधर आपने इसको, आपने किधर इसको किधर खींचा, इस डायरेक्शन में, टेंशन ऑपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई होता है, तभी ये अपनी वापस पोजीशन ले लेता है। अगर आपने बी पॉइंट तक खींच लिया और आपने इसको छोड़ दिया तो वापस अपनी पोजीशन में आएगा, किसकी वजह से, टी की वजह से। अगर ऑपोजिट फोर्स लग रहा है तभी तो ये अपनी वापस पोजीशन लेगा, अदरवाइज तो यही रुक जाएगा। समझ रहे हैं? अदरवाइज ओ ए की लेंथ ओ बी हो जाएगी अगर टेंशन नहीं है तो। ऑलराइट, तो टेंशन भी क्या होता है, एक फोर्स ही होता है। जिधर जिस डायरेक्शन में आप फोर्स लगाएंगे उससे ऑपोजिट डायरेक्शन में काम करता है। ऑलराइट, अब यहाँ पर हुक्स लॉ क्या कहता है, अ, सबसे पहले ये टर्म देख लीजिए। एल हमने क्या लिया है, एल है नेचुरल लेंथ, natural length of string या Elastic String बोल सकते हो आप, Elastic String. Natural length यानी बिना फोर्स अप्लाई किए इसकी ये लेंथ है। Clear that? X क्या है यहां पर? एक्सटेंडेड, एक्सटेंडेड लेंथ, ठीक है। एक्स हमारे पास जितना आपने इसको एक्सटेंड किया है। अब हुक्स लॉ क्या कहता है कि ये जो ऑपोजिट फोर्स जो लग रहा है यानी कि टेंशन जो है स्ट्रिंग के अंदर, ये टेंशन बाय हुक्स लॉ हमें क्या पता चल रहा है कि जो टेंशन है ये प्रोपोर्शनल होगी extended length, extended length of string divide by natural length of string, ठीक है। ये होता है हुक्स लॉ कि जो टेंशन है स्ट्रिंग में, समझ गए हो टेंशन क्या है? Tension proportional to extended length है एक्स और नेचुरल लेंथ क्या लिया हमने, एल। अगर मैं प्रोपोर्शनलिटी को यहां से हटा देती हूँ तो मैं कोई ना कोई कांस्टेंट का यूज करूंगी, है ना। T is equal to lambda into X by L. अब यहां पर ये जो लैम्डा है, वेयर लैम्डा को हम क्या कहेंगे, lambda is called modulus of, modulus of elasticity. Modulus of elasticity यानी हर पार्टिकल पर डिपेंड करता है। स्प्रिंग, अ, अगर है या फिर कोई रबड़ है या फिर अदर कोई भी ऐसा पार्टिकल है भाई जिसको आप ज-, अ, एक ऐसा पार्टिकल हो सकता है जिसको फोर्स लगा रहे हो वो एक्स डिस्टेंस कवर करे, और एक ऐसा पार्टिकल भी हो सकता है कि, अ, जिस, जिस पर आप सेम फोर्स लगा रहे हो लेकिन वो कम डायरेक्शन में इंक्रीज होता है अपनी लेंथ को। म-, ऐसा भी हो सकता है कि उसकी नेचुरल लेंथ और आपने फोर्स अप्लाई किया और वो सिर्फ इतना ही, उसी सेम फोर्स से इतना ही यहाँ पर अपनी लेंथ को एक्सटेंड कर रहा है। तो ये जो लैम्डा की वैल्यू है ना, ये डिपेंड करती है कि नेचर ऑफ पार्टिकल क्या है, उसके अकॉर्डिंग ये चेंज होती रहती है, इसीलिए बोला गया है मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। अंडरस्टैंड? तो ये होता है हुक्स लॉ, जो कि आपको डायनामिक में जो आप Elastic String चैप्टर पढ़ने वाले हैं इसमें आपको पढ़ना ही पढ़ना है। ये हॉरिजॉन्टल में हमने देखा, वर्टिकल जब हमारे पास होते हैं तो वर्टिकल के लिए अलग से आर्टिकल्स हैं जिनको हम डिटेल से करेंगे, और ये कंप्लीट सिलेबस आप कर सकते हो New Era Maths mobile application पर भी। जो भी स्टूडेंट डायनामिक या फिर सिक्स सेमेस्टर या फिर जीजीयू के भी, अ, फोर्थ सेमेस्टर में और सिक्स सेमेस्टर में जो मैकेनिक फर्स्ट और सेकंड जो भी है, जीजीयू के कंप्लीट कोर्सेज आप New Era Maths application पर भी कंप्लीट कर सकते हैं। और वहाँ पर हमने कंप्लीट सिलेबस कवर किया है। सिक्स सेमेस्टर गोइंग ऑन है, अभी चल रहा है और जल्दी ही हम इसको कंप्लीट करेंगे मार्च एंड तक। कोशिश है मेरी कि मैं इस सिलेबस को कंप्लीट करवा दूँ।
तो कोई भी स्टूडेंट्स जो चाहता है सिलेबस को अच्छे तरीके से करना बिना किसी चैप्टर के स्किप किए, तो आप डेफिनेटली विजिट कीजिएगा। New Era Maths application download करने में आपका कोई भी, अ, चार्ज नहीं होता है, तो आप डाउनलोड कर कोर्सेज सेक्शन में जाकर एक बार कोर्सेज में विजिट कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर बताइएगा जिस भी स्टूडेंट को रिक्वायरमेंट है, तो अब बहुत अच्छे तरीके से आप वहाँ पर पूरा सिलेबस कवर कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हमें देखना है कि जो आपने एक्सटेंड किया है किसी भी Elastic String को, अगर मान लीजिए ये हमारे पास Elastic String है जिसकी ओरिजिनल लेंथ है, नेचुरल लेंथ है ओ ए एल, ठीक है, और आपने इसको इतना ही और एक्सटेंड कर दिया, जितना एल है उतना ही डिस्टेंस तक आपने इसको एक्सटेंड कर दिया, राइट। और ये हम क्या लेकर चलते हैं, एक्स लेकर चलते हैं। तो इस केस में क्या हो गया, L is equal to X हो जाता है। अंडरस्टैंड? अगर आपने किसी भी Elastic String को उतना ही खींच लिया है, उतना ही एक्सटेंड कर दिया है जितना इसकी नेचुरल लेंथ है, तो इस केस में क्या कंडीशन आएगी हमारे पास? अ, अगर यहाँ पे हम टी फोर्स देखें तो टी किसके इक्वल आएगा, lambda into X by L होता है। यहाँ पर एक्स किसके इक्वल है, एल के इक्वल है। So lambda into L by L, L से एल कैंसिल, क्या आ जाएगा, T is equal to lambda, यानी कि tension in the string is equal to modulus of elasticity when, कब, जब आप उतना ही एक्सटेंड करेंगे स्ट्रिंग को जितने उसकी नेचुरल लेंथ होगी। यानी जब कोई भी स्ट्रिंग अपनी लेंथ की डबल हो जाती है तब टेंशन मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के इक्वल हो जाता है। ओके, ये रिजल्ट छोटा सा रिजल्ट है, लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन में या फिर जब हम आगे आर्टिकल पढ़ते हैं या फिर क्वेश्चंस करते हैं तो वहाँ पर बहुत काम आता है। तो ये है आपका हुक्स लॉ। और इसके बाद जो Elastic String के जो आर्टिकल्स हैं क्वेश्चन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको कंप्लीट आर्टिकल करने हैं, चाहे वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में है चाहे वो वर्टिकल पोजीशन में है। जब तक आप आर्टिकल्स को अच्छे से नहीं समझेंगे तब तक आप क्वेश्चंस को बहुत अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे सॉल्व। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye, take care.